हेलो फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। तो फ्रेंड, आज मैं लेकर आई हूँ बच्चों के लिए स्पेशली लंच बॉक्स की रेसिपी। तो ऐसे तो मुझे भी काफ़ी अच्छा लगा था, बनाई थी तो फ्रेंड, और काफ़ी हेल्दी है क्योंकि ये बनने वाली है पालक और हरे वाले मूंग दाल से। तो काफ़ी टेस्टी होता है, हेल्दी होता है और स्पेशली बच्चों के लिए मैं बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैं एक मेजरी के लिए बर्तन ले ली हूँ, जो कटोरी में ली हूँ। तो एक कटोरी में ली हूँ हरे वाले छिलके वाले जो मूंग दाल आता है वो ली हूँ और उसी कटोरी से आधा कटोरी डोसा राइस ली हूँ। ऐसे तो आप नॉर्मल राइस कोई सा भी डाल सकते हैं, मेरे पास पड़ा रहता है इडली डोसा का राइस तो ही मैं डाली हूँ। इसको हम क्या किए थे ना, दो तीन पानी से धो करके पूरे रात के लिए पानी में ही डालकर छोड़ दिए थे। पूरे रात के सोख किया हुआ ये है हमारा दाल। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, ये सुबह हो गई है तब इसको हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं इधर एक मिक्सी जार में। तो यहाँ पर मैं बड़े वाले जार ली हूँ क्योंकि ये छोटे वाले में नहीं पिसाएगा। फूलने के बाद देख सकते हैं कितना ज़्यादा हो गया है। अब इसमें हम थोड़ा सा पालक डाल रहे हैं, थोड़ा और ये हेल्दी हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं डंठल के साथ ही काट ली थी दो दो टुकड़ों में। अब इसको हमें पीस लेना है। तो पीसने में ना थोड़ा प्रॉब्लम होती है, तो आपको ना थोड़ा बीच में ना चला कर, बीच में चला लेना है खोल करके। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक बार जब पीसी ना तो अंदर के दाल था वो तो पिसा गया था, लेकिन ऊपर का पालक ना नहीं पिसाया था। तो मैंने बीच में एक बार हटा करके ढक्कन ना एक बार चला ली थी और थोड़ा सा मैं पानी यहाँ पर डाल दी थी, क्योंकि इसमें थोड़ा पतला ही किया जाता है तो इसमें पानी पड़ती है। तो मैं यहाँ पर इस तरह से पानी डाल करके एक बार फिर से मैं ग्राइंडर जार चला ली और एक बार फिर से मैं चेक कर ली। तो थोड़ा सा मोटा लग रहा था, तो इसको बिल्कुल बारीक पतला किया जाता है पीस करके फ्रेंड, बिल्कुल डोसा बाटर की तरह इसको बनाना है, पीस करके बिल्कुल बारीक करना है। तो इसको एक बार हम बीच में चला करके फिर से पीस लिए हैं। तो बहुत ही अच्छी तरह से फाइन पीस आ गया है फ्रेंड। और इसी तरह से जो बचा हुआ हमारा है ना दाल, उसको भी हम पीस लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोनों बैच में दो बैच करके पीस ली हूँ। इसको हम मिक्स कर देते हैं इस तरह से। आप इसमें ना नमक थोड़ा सा डाल दीजिएगा जब बनाइएगा। तो यहाँ पर ढक देती हूँ, साइड में रख देती हूँ। और अब हमें इसका सॉस तैयार करेंगे, जिसे मैं टमाटो केचप एक चम्मच के जितना डाली हूँ और ये पिज़्ज़ा पास्ता सॉस है, स्पेशली बच्चों के लिए बना रही हूँ तो उन्हीं के हिसाब से बना रही हूँ। तो ये लास्ट था, इसमें पाउच में बचा हुआ ज़्यादा था ना, ये एक आध चम्मच ही निकला था। तो इसको पूरा मैं मतलब निचोड़ निचोड़ के यहाँ पर देखिए इस तरह से मैं निकाल रही हूँ, क्योंकि इसको हम फेंकने वाले हैं अभी पैकेट के, इसमें है नहीं। तो एक चम्मच बड़ा चम्मच के जितना निकल गया था, तो मतलब दोनों मैं बराबर ही रखी हूँ, पिज़्ज़ा सॉस और ये टमाटो केचप दोनों मिक्स कर दूँगी। थोड़ा सा मैं पिज़्ज़ा सीजनिंग डाली हूँ, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देती हूँ। इसे ना पिज़्ज़ा का फ्लेवर आता है, इसको हम मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। इस तरह से बच्चों को अगर आप बना करके दीजिएगा ना तो बहुत ही आराम से खा लेते हैं और मांग मांग करके खाते हैं। मैं जब बच्चों को इस तरह से लंच बॉक्स में देती हूँ तो लोग घर आकर ना छुट्टी टाइम में वापस से फिर से यही सब मांगते हैं कि मम्मी बहुत अच्छा लगा था, आप एक बार और वही बना दो। तो यहाँ पर जितना बनाना है उतना हम अलग निकाल ले रहे हैं, बाकी ज़्यादा था तो मैं साइड में कर दी हूँ क्योंकि इसको हमें पतला करना है। तो थोड़ा सा मैं पानी डाल रही हूँ इसको पतला करना है, बिल्कुल इसको आपको डोसा बाटर की तरह बनाना है। और थोड़ा सा टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक डाल दें। मैं इसमें नमक डाल दी हूँ, जो कि यहाँ वीडियो में दिख नहीं रहा है, कट गया पता नहीं कैसे, तो नमक भी डाल दीजिएगा। और इसमें मीठा सोडा इनो कुछ भी नहीं डालना है। यहाँ पर मैं नॉन स्टिक तवा पर बना रही हूँ, तो बिना तेल के ही बना रही हूँ। और तवा को ज़्यादा गर्म नहीं करना है फ्रेंड, हल्का ही गर्म करना है, नहीं तो फिर ये चलाने में इस तरह से ना मतलब दिक्कत होती है, तो आपको हल्का ही गर्म करना है। इस तरह से कलछिल हम चला लिए हैं, सेट कर लिए यहाँ पर। और फ्लेम को आप हाई कर दें इस तरह से डोसा बनाते टाइम। तो ये ग्रीन डोसा हमारा बन रहा है फ्रेंड। तो मैं थोड़ा सा ना बच्चों के हिसाब से बना रही हूँ, थोड़ा सा बटर मैं साइड साइड से इस तरह से लगा देती हूँ। तो ये फ्रिज से निकाली हूँ बटर, तो ये काफ़ी जमा हुआ है। तो इस तरह से गर्म तवा पर मैं लगा रही हूँ तो मेल्ट होते जा रहा है, इससे ना बहुत क्रिस्पी बनता है। तो यहाँ पर चारों साइड से लगा दी हूँ। अब इसको हम पलट लेते हैं। और यहाँ पर फ्लेम को मैं अभी हाई कर रखी हूँ, क्योंकि ये सब चीज़ ना हाई फ्लेम पे ही बनाई जाती है। और इसको हम पलट लेते हैं, दूसरे साइड से सेक देते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ आप सब मुझे हेल्प कीजिए, वीडियो को लाइक नहीं करते हैं। इतने अच्छे अच्छे रेसिपी लेकर के आई हूँ, अभी बच्चों का भी स्कूल खुला हुआ है तो उन्हीं के हिसाब से मैं आज लेकर के आई हूँ। और काफ़ी हेल्दी है ये लंच बॉक्स। तो इसको हम दोनों साइड से पलट करके सेक लिए हैं अच्छी तरह से। और जो मैं यहाँ पर पिज़्ज़ा टॉपिंग तैयार करी थी सॉस वगैरह, उसको हम लगा देंगे। यहाँ पर गैस को मैं बंद कर दी हूँ, बंद करके लगाई हूँ। और इसमें हम थोड़ा सा पनीर डाल रहे हैं ग्रेट करके, इस तरह से कच्चा पनीर है, इसको हम डाल देते हैं। और इस तरह से बना करके दीजिएगा, बच्चों काफ़ी खुश होकर के खाते हैं फ्रेंड। मेरे बच्चे तो खैर बहुत ही खुश होकर के खाते हैं और आने के बाद भी यही डालते हैं। थोड़ा सा मैं अमूल का यहाँ पर प्रोसेस चीज़ डाल रही हूँ। आप ना मोजरेला चीज़ नहीं डालिएगा भूल करके भी, क्योंकि ये जब ठंडा हो जाता है तो चूई सा हो जाता है मोजरेला जो पिज़्ज़ा वाला चीज़ होता है ऐसे, और ये ना चूई नहीं होता है, वो ज़्यादा खिंचाव वाला रहता है, ये मेल्ट बस होता है। थोड़ा सा मैं इस पर डाल देती हूँ ऊपर से ऑरिगेनो और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल देती हूँ। तो ये काफ़ी अच्छा फ्लेवर होता है, बिल्कुल पिज़्ज़ा जैसा ही लगता है। मेरा बेटा को ना काफ़ी पिज़्ज़ा पसंद है, तो इस तरह से मैं बना करके अलग अलग तरीके से देती हूँ उसको लंच बॉक्स में, तो बहुत ही मन से खा लेता है और वापस भी आकर के यही माँगता है। तो मैं बाटर भी बचा करके रख लेती हूँ इन लोग के लिए, ताकि ये दो तीन दिन आराम से मैं बाटर से बना लेती हूँ, फ्रिज में रख देती हूँ। जब बनाना होता है एक घंटा पहले मैं निकाल देती हूँ और उन लोग को बना करके ऐसे भी मैं घर पे भी खिलाती रहती हूँ। तो इसी तरह से मैं चार यहाँ पे ये डोसा बनाई थी। अब बच्चों को लंच बॉक्स में यहाँ पर अब रख रही हूँ, पैक कर रही हूँ, तो इस तरह से मैं फोल्ड कर देती हूँ। खाते टाइम ठंडा हो जाता है, तो इसीलिए मैं बोल रही थी यहाँ पर आपको पिज़्ज़ा वाला नहीं डालना है चीज़, प्रोसेस चीज़ ही डालना है। दो तरह की चीज़ होती है, एक जो पिज़्ज़ा वाली होती है ना वो काफ़ी खिंचाव होती है उसमें, तो वो नहीं डालिएगा, क्योंकि ये ठंडा होने के बाद फिर वो अच्छा नहीं रहता है चीज़, वो सब गरम गरम में ही अच्छा लगता है। अब यहाँ पर मैं इसको पैक कर देती हूँ।
और ये हॉट केस वाला जो होता है लंच बॉक्स वही मैं रखती हूँ बच्चों के लिए। तो मैं यहाँ पर दो दो पैक कर बेटी के लिए मैं पहले ही गरम गरम ही पैक कर दी थी। और ये अब मैं बेटा के लिए पैक कर रही हूँ इस तरह से मैं। और इसके साथ ना आपको और कुछ भी देने की ज़रूरत नहीं है, सॉस वगैरह, क्योंकि ऑलरेडी इसमें सॉस डाला हुआ रहता है, लगाया हुआ आप देखिए थे, लगा दिए थे, इसको हम पैक कर देते हैं। और बेटा को मुझे ना मेरे बेटा का सेब पसंद है, सेब में ना छिलका बिल्कुल नहीं होना चाहिए, अगर छिलका के साथ दे दूँगी ना तो वो खाता नहीं है। मैं यहाँ पर छिलका हटा करके इस तरह से उसको पैक कर रही हूँ। और बेटी को सेब पसंद नहीं है, उसको ज़्यादातर आम ही पसंद है, तो उसके लिए मैं आम पैक कर रही हूँ। तो उसका मैं पहले ही लंच बॉक्स पैक कर दी थी और बस स्नैक्स पैक करना था, क्योंकि दो होता है, एक छोटा सा होता है लंच इन लोग का और एक बड़ा होता है। तो यहाँ पर मैं फ्रूट रख देती हूँ। तो आजकल आम का सीज़न है तो मैं आम ज़्यादातर लाती रहती हूँ। तो बेटी के लिए आम मैं पैक कर रही हूँ, बेटे के लिए यहाँ पर सेब पैक कर दी हूँ। इसी तरह से डेली में कुछ कुछ चेंज करती रहती हूँ। तो यहाँ पर देखिए दोनों बच्चों का हमारा लंच बॉक्स बन करके तैयार है फ्रेंड, पैक भी हो गई है। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लोगों में शेयर।